नमस्कार आप सभी का डिजी स्कुल में स्वागत हैं आज हम लोग कच्छाच्छे का गणित का तीसरा अध्या है पूर्णांक यह इंटीजर्स पिछले वीडियो में प्रश्णावली 3 दसमल में एक तक हम लोग सॉल्फ कर चुके हैं आज हम लोग प्रश्णा वाली 3 दसमल मौ दो सॉल्फ करते हैं तो आइए हम लोग सुरू करते हैं पहला काता है संख्या रेखा का प्रयोग किये बिना योग ज्याद किजिए, हम लोग को जोड निकालना है, जोड ज्याद करना है, जोड ना है मतलब, और उसमें हम लोग को संख्या रेखा का प्रयोग नहीं करना है, तो हम लोग जोड का नियम है, उसमें हम लोग जानते हैं यहीं हम लोग पढ़े हैं तो हम लोग यहां पर लेखते हैं सॉलूशन ए 12 प्लस माइनस साथ यहां पर एक साइन है प्लस का और दूसरा वाला है माइनस का तो सबसे पहला काम क्या करेंगे पहले हम लोग घटाएंगे बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटा देंगे तो बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटा देंगे तो क्या बचेगा 12 माइनस साथ पांच कीच, अब काता ہے कि जो बड़ी संख्या के आगे जो साइन होगा, वही साइन का हम लोग प्रियोग करेंगे यहां पर कोई साइन नहीं दिया हुए इसका मतलब क्या है? प्लस का साइन है तो हम लोग इसको प्लस ही लिखेंगे जानते हैं जर 90 सांय माइनस का होगा ça just add कर लेंगे हम लोग पहले 270 में हम लोग पहले जोड लेंगे 100 को 200 में 100 जोड़ेंगे ते किता हो जाएगा 300 और 17네 के तो कर लिए हम लोग अब इस Χंtar है Common सचा कर दो इसके बाद हम लोग देखते हैं यह सेम कोस्टिन है यह दोनों प्लस है तो इसमें तो यह तो सल्भारन है हम लोग इसको देखते हैं एक पूरनांग को एक दूसरे के साथ जोड़ा जाता है तो रिजल्ट सुनने होता है यह एक पुरणांख है P4 इसका विपरीद पुरणांख है MINUS 14 जब यह दोनों को जोड़ेंगे हम लोग तो क्या result मिलेगा हम लोग जोने है ठीक है क्या result मिलेगा सुनने तो हम लोग इसको लिखेंगे P4 plus माइनस 14 बराबर 0 इसको हम लोग योज्य योजय पर्तिलों भी कहते हैं कि ये मर्णा गदोनों एक दूसरा का योजय पर्तिलों कहलता है तो योजय पर्तिलों में होता क्या है कि उसका जो result आता है परिणाम वो zero होता है थो जो जो जोडैंगे हम लोग तो वो तो प्लस 12 और प्लस माइनस 12 बकास स्वत बराबर जो एक पांच से तीन अधीक है, तो सबसे पहले हम लोग पहले नमबर नाइन पहले बना लेंगे संप्यारेखाब। ऐसे, यहां मालीजे हम लोग गीरों लीक लिएते हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, दस। एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, दस। इधर कर देंगे माइनस वन, माइनस ट्यू, माइनस थ्री, ऐसे चलेगा यह हैं। ठीक है? तहाँ पांच से तीन अधीक है. तो पहले नमबर हम पहले यहां से जीरो से जाएंगे पांच पे. पांच पे चलेगा हैं। से तीन अधीक है तो एक दो तीन बढ़ेंगे हम लोग ऐसे जाते है एक दो तीन ठीक है यह गया यहां एक दो तीन तो कितना हो गया पांच से तीन अधीक है मतलब आठ इसका एंसर हो जाता आठ इस का इसर हो गया जात अवनक देखता है तो पहले हम लोग पहले हैं माइन्स तीन पर तो यह लोग दोख कि दो चार पांच छे साट तो हम लोग चले जैंगे यहां पर तो माइनस टीन से साथ दीक है एक दो तीन चार पांच च्छे साट तो दूसरा bookstore गाइंसर क्या हो जाएगा हम लोग का भी का एंसर हो गया चार माइनस तीन से साथ अधी है चार हो गया एंसर इसी तरीका से इदि C को देखें हम लोग माइनस दो से 3 कम है . , Pvd. K. म में हम लोग लेफ्ट साझ सेलेंगे , और अधिक में राइट साइज पढ़ते हैं ,-2 से 3 कम है , याद रख तरहए गां अधिक में हम इढ़़् हम इधर बढ़ेंगे , कम में इधर बढ़ेंगे , 2 सिप कम अधिक में दाहमी भी है, लिखते हैं , c , माइनस 2 से, तो माइनस 2 पे solo चल जाएंगे हम लोगों यह यह यहां चला है इसकी बाद 3 कम है तो एक दो तीन यहां चलीएंगे हम लोगों एक दो तीन यह कितना हो गया माइनस 5 पह一次 फिर 4 से 9 कम है तो हम लोग पहले चलेंगे चार पर अब हम लोग देखे हैं D को D देखिएगा पहले चलेगा है चार पे पहले यहां चलेगा चार चार से नौ कम है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ ठीक है नौ कम था तो बाइं और चलेगा चार से बाइं और चलेगा हम लोग तो गिन दिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ तो इसका एंसर हो गया माइनस पांच पुस्टन नमबर तीन है संख्या रेखा का प्रियोग करते हुए निन लिकित पुर्णा अंखों का योगफल ग्याद कीजिए तो यह हम संख्या रेखा ऐसे करके हम ड्रा कर दिये हैं चारो कोस्टन के लिए तो एक, पहला वाला पर चलता है काता है माइनस टू प्लस माइनस पोर तो सबसे पहले यह जो नमबर है पहला वाला उस पर हम लोग चले जाएंगे तो माइनस टू मेरा यहाँ पर है ठीक है इसमें कहता है प्लस करना है माइनस फोर को तो हम लोग यहाँ से चलेंगे एक, दो, तीन, चार डिरेक्ट यहाँ पहुंच जाएंगे व doit से माइनुप को यहां पर है यहां से हम लोग को माइनसच बलता है वह तोस्व की भाइन और जाना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, हम लोग डैर्क यहां से यहां चले जाएंगे, हम लोग यह गीमते चलिएगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो नौ माइनस च्छो होगी हमारा, तीन, इसका योगफल हो गया, योगफल बराबर, तीन, इसका योगफल कितना हो गया, इसका योगफल बराबर, माइनस एक, देखे, देखे, इसका योगफल बराबर, इसमें ध्यान दिजिएगा, पहले गया, माइनस वन पे, यहां माइनस वन है, इसके बाद गया, माइनस टू पे, एक और एक, दो, बाइन यूर चल दिए हम लोग, यहां पहुंट गया, माइनस टीन पे, फिर माइनस टीन के बाद फिर बलता है, प्लस टू पे जाने को, त से 8 जाएंगे यूनिट आगे 1 2 3 4 5 6 7 8 जहां चले जाएंगे फिर बोलता है यह प्लस करना है माइनस 4 को तो माइनस 4 का मतलब 2 और चलेंगे हम लोग 4 पीछे चलता है यूनिट 1234 तो हम लोग यहां पर वह जाएंगे यह किता लिखा हुआ है दो कि इसका योग फल कितना लिखेंगे हैं इसका योग फल हो गए टो पर लाग इसका उखाट है एक्सर स्फडर माइनस 324 टो हम लोग इसको सूल करते हैं इस तरह से solution A 136 और के जगा पे plus minus 324 तो हम लोग को पता है जब ये दोनों sign अलग-अलग होगा तो क्या करेंगे बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटा लेंगे तो 324 में से 136 को घटा लेंगे 14 में से 6 गया 8 11 में से 3 गया 8 तो ये पस्या मेरे पस 2 2 में से 1 गया 188 और जो बड़ी संख्या के आगे जो sign है वही sign को इस्तेमाल करते हैं हम लोग तो यहाँ पर मेरा क्या है minus तो हम लोग यहाँ पर minus लगा देंगे इसी तरीका से हम लोग B को देखते हैं B कहता है 576 प्लस minus 176 तो पहले बड़ी संख्या मैं से छोटी संह्ख्या गटा देंगे 6 में से 6 गया 0 7 में से 7 गया 0 5 में से 1 गया 4 अब बड़ी संख्या के आगे का sign तो बड़ी संख्या कोन है 570 इसके आगे sign किस चीज़ कोई ज़ग नहीं है मतलब प्लस है तो हम लोग इसको plus लिखेंगे तो यह होगया हमारा answer मतलब 400 इसका answer होगा इसके बाद c को देखिए minus 515 यहाँ पे plus 15 plus दूसर 15 सेम वही process पे चलते हैं हम लोग पहले ये दोनों को हम लोग add कर लेंगे तो पहला परक्रिया ये करते हैं ये दोनों को एक साथ कर लेंगे तो minus 515 plus 15 करेंगे तो हम लोग इसमें से पहले इसको घटा देंगे ये कहें कि एक यहाँ पे minus है एक plus है तो घटा देंगे तो 500 हो जाएगा ये और जो बड़ा है उसके आगे का sign तो बड़ा कौन सा है minus 515 तो इसके आगे minus लगा देंगे फिर plus 200 15 सेम चीज ये minus है ये plus है इसमें से इसको घटाएंगे तो 10 में से 5 गया पांच 9 में से एक गया आठ और चार में से दो गया तो ये हमारा हो गया 285 साइन किस चीज का होगा तो ये बड़ी संख्या है 500 500 के sign है minus का तो हम लोग minus लगा देंगे 500 किस साइन है minus का तो हम लोग minus लगा ये यह हमारा हो गया answer इसी तरीका से हम लोग D को करेंगे D लिखते हैं minus 74 प्लस यहाँ पे कोई चीज का sign नहीं है मतलब कि यह प्लस 74 है ठीक है इस पुर्णांग का just opposite पुर्णांग है यह बिप्रित पूर्णांग है तो हम लोग को पता है जब दो बिप्रित फीफ पूर्णांग को झब जोड़ा जाता है तो क्या होता है जीरो हम लोग योग तथाथ्म भी कहते हैं तो यह 74 है यह 74 मतलब 24 44 ये यह 54 लेकिन इसका sign minus है इसका sign plus है मतलब यह दोगस्न के ये दुसरे के विक्रीथ हैं, इनका sum क्या होता है, 0, तो हम लोग इसको direct 0 लिख देंगे, और इसको हम लोग योज ये तब समग भी कहते हैं, यह हम लोग question number 4 तक किये हैं, और बाकी जो इसका 4 question है, उसको हम लोग next वीडियो में करेंगे, इसलिकि यह थोड़ा video लंबा हो जा और पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।